नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Gopal Study Point में। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में लेकर आए हैं CTET के पेपर टू, जो कि 22 फरवरी 2015 को हुआ था। और इस पेपर में बाल विकास व शिक्षा शास्त्र के पार्ट से जो 30 क्वेश्चंस पूछे गए थे, उन सभी 30 क्वेश्चंस पर आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। और फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के ठीक नीचे एक सब्सक्राइब का लाल बटन दिखाई देगा, सिंपली आपको वन टाइम उसको प्रेस करना है और जैसे आप उसको प्रेस करते हैं तो एक घंटी का निशान बन के आएगा, उस निशान को भी आपको प्रेस करना है सो that आने वाली जो वीडियो के जो अपडेट्स हैं, मेरी जितनी भी वीडियो मैं डेली अपलोड करता हूं उसकी जो सूचना है वो आपको मिलेगी बिना किसी सर्च किए हुए। और फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है इन सभी थर्टी क्वेश्चंस को आप भी स्वयं से अटैम्प्ट कीजिए और अपने स्कोर को जज कीजिए कि आपकी तैयारी किस लेवल तक पहुंची है। और फ्रेंड्स, मेरी सभी वीडियो देखने के लिए आप अपने स्क्रीन को टच करके टॉप राइट कॉर्नर पर एक आई का बटन दिखाई देगा, वहां पर प्रेस करके आप child development and pedagogy की टॉपिक वाइज सभी वीडियो को देख सकते हैं। और वहां पर गणित की वीडियो, विज्ञान की वीडियो, एनवायरमेंटल स्टडी की वीडियो और आपको हिंदी की वीडियो भी आपको अवेलेबल मिलेगी। उन सभी वीडियो को देखकर आप अपनी तैयारी को बहुत ही बेहतर बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं without wasting of time. Question number one दिया है। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, आपकी कक्षा में कुछ बच्चे हैं जो गलतियां करते हैं, इस परिस्थिति का आपके विश्लेषण के अनुसार इनमें से कौन सा कथन सर्वाधिक उपयुक्त है। यानी कि आपको सही जो कथन है उसका चयन करना है। तो फ्रेंड्स, मैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर पढ़ देता हूं सो that video काफ़ी लंबा ना हो। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर वन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर टू। और ऑप्शन नंबर टू में दिया है, बच्चों ने अभी तक संकल्पनात्मक स्पष्टता प्राप्त नहीं की है तथा आपको अपनी शिक्षण विधि पर चिंतन करने की आवश्यकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा परीक्षणों में अच्छा प्रदर्शन करने में एक बच्चे की असफलता हमें इस विश्वास की तरफ ले जाती है कि क्या होना चाहिए। इसका जो राइट आंसर है, तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए ऑप्शन नंबर थर्ड, पाठ्यक्रम, शिक्षण पद्धति तथा आकलन, आकलन की जो प्रक्रिया पर विचार करने की आवश्यकता है। यानी ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, एक अध्यापिका यह सुनिश्चित करना चाहती है कि उसके विद्यार्थी आंतरिक रूप से प्रेरित हैं, तो इस संदर्भ में वह क्या करेगी? तो इस संदर्भ में उसे क्या करना चाहिए? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर थर्ड, और ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया है अंतिम परिणाम पर ध्यान देने के बजाय व्यक्तिगत रूप से बच्चों की अधिगम की प्रक्रिया पर ध्यान देना चाहिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सबसे बेहतर ढंग से वर्णन करता है कि कक्षा में बच्चों को प्रश्न पूछने के लिए क्यों प्रोत्साहित करना चाहिए? यानी कि बच्चों को प्रश्न पूछने के लिए क्यों प्रोत्साहित करना चाहिए, इसका रीजन क्या हो सकता है? तो इसका रीजन है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका थर्ड, और ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया है प्रश्न अन्योन्य क्रिया के द्वारा अधिगम को आगे बढ़ाते हैं तथा संकल्पनात्मक स्पष्टता की दिशा में बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से कौन सी अधिगम अशक्तता वाले बच्चे की एक विशेषता है? तो अधिगम अशक्तता वाले बच्चे की क्या विशेषता होती है वो हमें बताना है। इन सभी चारों ऑप्शंस में कौन सी विशेषता है? तो इसमें हमारा जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर टू, धारा प्रवाह रूप से पढ़ने तथा शब्दों पर पलटकर जाने में कठिनाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा आकलन पद्धति विद्यार्थियों की सर्वोत्तम क्षमता को पोषित करेगी? तो कौन सी आकलन की जो पद्धति है वो विद्यार्थियों की सर्वोत्तम क्षमता को पोषित करेगी? तो ये है फ्रेंड्स, जब संकल्पनात्मक परिवर्तन तथा विद्यार्थियों के वैकल्पिक समाधानों को आकलन की विभिन्न विधियों के द्वारा आकलित किया जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वाइगोत्स्की के अनुसार समीपस्थ विकास का क्षेत्र है। तो समीपस्थ विकास का क्षेत्र कौन सा है वाइगोत्स्की के अनुसार? तो ये है हमारा फ्रेंड्स कि बच्चे के द्वारा स्वतंत्र रूप से किए जा सकने वाले तथा सहायता के साथ करने वाले कार्य के बीच अंतर का होना, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पियाजे के सिद्धांत के अनुसार बच्चे निम्न में से किसके द्वारा सीखते हैं? तो बच्चे किसके द्वारा सीखते हैं? तो जो पियाजे जी ने सिद्धांत दिया था तो उसके अनुसार जो बच्चे सीखते हैं वो सीखते हैं अनुकूलन, अनुकूलन की प्रक्रियाओं के द्वारा, जो कि ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पियाजे अनुमोदन करते हैं कि पूर्व संक्रियात्मक बच्चे याद रखने में असमर्थ होते हैं और निम्नलिखित कारकों में से किसको उन्होंने इस असमर्थता के लिए जिम्मेदार ठहराया है? तो कौन से कारक हैं जिनको पियाजे जी ने जिम्मेदार ठहराया है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका फोर, विचार की अनुत्क्रमणीयता यानी कि पलट न सके। तो इस तरह जो कि असमर्थता के लिए जिम्मेदार हैं वे कारक जिसको पियाजे जी ने जिम्मेदार ठहराया है वे हैं विचार की अनुत्क्रमणीयता यानी कि पलट न सके।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, समाजीकरण एक प्रक्रिया है। तो समाजीकरण प्रक्रिया है, उसमें क्या होता है वो हमें बताना है। तो फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर है, मूल्यों, विश्वासों तथा अपेक्षाओं को अर्जित करने की जो क्रिया है वो समाजीकरण है। यानी कि समाजीकरण एक प्रक्रिया है जिसमें मूल्यों, विश्वासों तथा अपेक्षाओं को अर्जित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुसंधान से पता चलता है कि या अनुसंधान से पता चला है कि विद्यालय में अनेक स्तरों पर विभेदीकरण पाया जाता है। उच्च प्राथमिक स्तर पर इनमें से कौन सा विभेदीकरण का एक उदाहरण नहीं है? फ्रेंड्स, यहाँ पर क्वेश्चन में नहीं है पूछा गया है, तो हमें बहुत ही सजग होकर के इसका आंसर देना है, क्योंकि नहीं है वाले क्वेश्चन में बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, तो इस क्वेश्चन के गलत होने के चांसेस काफ़ी होते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन को बड़े ध्यान से करना है। तो 11 का जो राइट आंसर है वो है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर वन। क्या है? विभेदीकरण का उदाहरण नहीं है कि बहुत से अध्यापक पढ़ाने के लिए केवल व्याख्यान विधि का प्रयोग करते हैं, ये जरूरी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अध्यापक समाज के वंचित वर्गों से आए बच्चों की आवश्यकताओं के प्रति प्रभावशाली तरीके से प्रतिक्रिया निम्नलिखित द्वारा कर सकती है। तो क्या कारण हो सकते हैं जिसके द्वारा निम्नलिखित प्रतिक्रिया होती है, तो वो हमें बताना है। तो ट्वेल्व का जो राइट आंसर है वो है फ्रेंड्स, आगे देखते हैं, ये फर्स्ट नंबर का नहीं है, तो ये है हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड। और ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया है विद्यालय व्यवस्था तथा श्रम के उन तौर तरीकों के बारे में विचार करना जिनमें पक्षपात एवं रूढ़ी बाध्यताएं झलकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक बहुसांस्कृतिक कक्षा कक्ष में एक अध्यापिका सुनिश्चित करेगी कि आकलन में निम्नलिखित में से सम्मिलित हो, क्या चीज़ सम्मिलित होनी चाहिए? तो इसमें सम्मिलित होनी चाहिए अपने विद्यार्थियों की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, जो कि ऑप्शन नंबर टू इस क्वेश्चन का सही है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कोलबर्ग के सिद्धांत की एक प्रमुख आलोचना क्या है? क्या क्रिटिसाइज है कोलबर्ग के सिद्धांत का, वो हमें बताना है। तो ये है हमारा कोलबर्ग ने पुरुषों व महिलाओं की नैतिक तार्किकता में सांस्कृतिक विभिन्नताओं को महत्व नहीं दिया है, जो कि ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा वाइगोत्स्की के द्वारा प्रस्तावित विकास तथा अधिगम के बीच संबंध का सर्वश्रेष्ठ रूप में सार प्रस्तुत करता है? तो ये करता है फ्रेंड्स आपका विकास प्रक्रिया अधिगम प्रक्रिया से पीछे रह जाती है, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट है। फिफ्टीन का क्या है right answer option number third. Next question, किस प्रकार से एक अध्यापिका बच्चों को बेहतर समस्या समाधानकर्ता बनाने बनने में सहायता कर सकती है? तो किस तरह से सहायता करती है वो हमें बताना है। तो फ्रेंड्स सिक्सटीन का जो राइट आंसर है वो है बच्चों को विविध प्रकार की समस्याओं का समाधान करने के मौके देना तथा उनका हल करते समय सहयोग देना, जो कि ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एक विद्यार्थी एक प्रकरण में मुख्य बिंदुओं को रेखांकित करती है और उसका दृश्यात्मक प्रस्तुतिकरण बनाती है तथा प्रकरण की समाप्ति पर अपने दिमाग में उत्पन्न होने वाले प्रश्नों को प्रस्तुत करती है। तो वह क्या कर रही है, यानी कि क्या कोशिश कर रही है, वो हमें बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है फ्रेंड्स, विचारों के संगठन के द्वारा अपने चिंतन को निर्देशित करने की कोशिश कर रही है, जो कि ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एक शिक्षार्थी केंद्रित कक्षा कक्ष में अध्यापिका करेगी, यानी कि एक शिक्षार्थी जो कि केंद्रित कक्षा कक्ष में जो में अध्यापिका करेगी, यानी कि क्या सीख देती है, क्या किस चीज़ का आकलन करना चाहिए या किस चीज़ में दिशा निर्देश देना चाहिए या किसको प्रोत्साहित करना चाहिए, वो हमें बताना है। तो 18 का जो राइट आंसर है वह है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फोर, और ऑप्शन नंबर फोर में दिया है इस प्रकार की पद्धतियों को नियोजित करना जिसमें शिक्षार्थी अपने स्वयं के अधिगम के लिए पहल करने में प्रोत्साहित हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। इस पर अत्यधिक वाद विवाद होता है कि क्या लड़कों एवं लड़कियों में योग्यताओं का विशिष्ट समूह उनके आनुवंशिक घटकों के कारण होता है। इस संदर्भ में निम्नलिखित में से आप सबसे अधिक किससे सहमत है, यानी कि कौन सा ऐसा कथन है जिससे आप सबसे अधिक सहमत हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो है राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका वन, यानी कि लड़कियों को सेवा भाव के लिए सामाजिक रूप से तैयार किया जाता है, जबकि लड़कों को रोने जैसा संवेग प्रदर्शित करने के लिए हतोत्साहित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गार्डनर के बहुबुद्धि के सिद्धांत के अनुसार वह कारक जो व्यक्ति के आत्मबोध हेतु सर्वाधिक योगदान देगा तो वह हो सकता है। तो वह कौन सा कारक है जो कि आत्मबोध हेतु सर्वाधिक योगदान देगा? तो ट्वेंटी का जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन नंबर टू, और ऑप्शन नंबर टू में दिया है अंतर्वैयक्तिक, अंतर्वैयक्तिक। तो ट्वेंटी का हमारा राइट आंसर हुआ दोस्तों कि गार्डनर ने जो बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया था उसके अनुसार व्यक्ति के आत्मबोध हेतु अंतर्वैयक्तिक जो कारक है वो सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से कौन सा बाल विकास का एक सिद्धांत है? तो कौन सा है जो कि बाल विकास के एक सिद्धांत को दर्शाता है? तो 21 का जो राइट आंसर है फ्रेंड्स, मैं आपको राइट आंसर पढ़ना चाहूँगा। राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन, और ऑप्शन नंबर वन में दिया है विकास परिपक्वन तथा अनुभव के बीच अन्योन्य क्रिया की वजह से घटित होता है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वाइगोत्स्की तथा पियाजे के परिप्रेक्ष्यों में एक प्रमुख विभिन्नता है। तो क्या विभिन्नता है? तो इसमें विभिन्नता होती है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका फोर करेक्ट है, भाषा एवं चिंतन के बारे में उनके दृष्टिकोण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रकृति पालन पोषण वाद विवाद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा आपको उपयुक्त प्रतीत होता है? तो कौन सा कथन है जो आपको उपयुक्त यानी कि ठीक लगता है, तो वो हमें बताना है। तो 23 का जो राइट आंसर है वो है फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि वंशानुक्रम तथा परिवेश अभिन्न रूप से एक दूसरे से गुथे हुए हैं और दोनों विकास को प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से आप किससे सहमत है, यानी कि कौन सा जो कथन है जिससे आप सहमत है वो हमें बताना है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा 24 का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर टू। और ऑप्शन नंबर टू में हमें दिया है कि अधिगम एक सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश में घटित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समावेशी शिक्षा के पीछे मूलाधार यह है कि, क्या मूल आधार है समावेशी शिक्षा के पीछे? तो ये जो मूल आधार होता है वो होता है हमारा समाज में विभिन्नता है और विद्यालयों को इस विभिन्नता के प्रति संवेदनशील होने के लिए समावेशी होने की आवश्यकता होती है या आवश्यकता है, जो कि ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक उच्च प्राथमिक विद्यालय के संरचनात्मक कक्षा कक्ष में अपने स्वयं के आकलन में विद्यार्थियों की भूमिका में निम्नलिखित में से क्या देखा जाएगा? तो क्या देखा जाएगा आकलन में जो विद्यार्थियों की जो भूमिका में निम्नलिखित कथन जो चार ऑप्शन दिए हैं, तो इनमें से कौन सा जो सूटेबल कथन होगा जो हमारे 26 नंबर के क्वेश्चन को सेटिस्फाई करेगा? तो क्वेश्चन नंबर 26 का जो राइट आंसर है वो है फ्रेंड्स, विद्यार्थी अध्यापक के साथ आकलन के लिए योजना बनाएँगे, जो कि ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा तरीका अध्यापिका के द्वारा एक सृजनात्मक बच्चे की पहचान करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होगा? तो कौन सा ऐसा तरीका है जो कि एक सृजनात्मक बच्चे की जो पहचान करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होगा? तो ये तरीका है फ्रेंड्स आपका बच्चे का विस्तृत रूप से अवलोकन करना, विशेष रूप से उस समय जब वह समस्याओं का हल करती है। ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च प्राथमिक विद्यालय की गणित अध्यापिका के रूप में आप विश्वास करती हैं कि, क्या विश्वास करती हैं? तो वो हमें बताना है फ्रेंड्स। तो 28 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर आपका वन और वन में दिया है विद्यार्थियों की गलतियाँ उनके चिंतन में अंतर्दृष्टियाँ उपलब्ध कराती हैं, जो कि ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फ्रेंड्स, इन कथनों में से आप किससे सहमत हैं? यानी कि चार कथन दिए हैं, उसमें से राइट आंसर हमें चूज करना है। तो 29 का जो राइट आंसर है आपका वो है ऑप्शन नंबर 4, और 4 में दिया है एक बच्चे की असफलता व्यवस्था तथा बच्चे के प्रति प्रतिक्रिया करने में इसकी असमर्थता का एक प्रतिबिंब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे and the last question of this video. एक बच्चे को सहारा देने की मात्रा एवं प्रकार में परिवर्तन इस बात पर निर्भर करता है कि अध्यापिका की मनोदशा पर, बच्चे की नैसर्गिक योग्यता पर, कार्य के लिए प्रस्तावित पुरस्कार पर या बच्चे के निष्पादन का स्तर पर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है फ्रेंड्स बच्चे के निष्पादन स्तर पर, जो कि ऑप्शन नंबर 4 इस क्वेश्चन का करेक्ट है। तो दोस्तों इस तरह से हमने 30 क्वेश्चंस को इस वीडियो में कवर किया है और आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप पर इस वीडियो को शेयर कीजिए। और फ्रेंड्स यदि आप चैनल से अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निशान को प्रेस कीजिए, सो दैट आपको वीडियो, आने वाली वीडियो के जो अपडेट्स हैं, जो उसकी सूचना है आपको मिलेगी सबसे पहले, वो भी बिना किसी सर्च के। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो और इसी शुभकामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।